बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 141 डिस्कस करेंगे। 141 मॉड्यूल के अंदर हम ये देखेंगे कि हम आ, क्या एक हम गाइडलाइन डिस्कस करेंगे कि जी हमें अगर वेरिएबल्स को, जो भी शेयर्ड वेरिएबल्स हैं उनको प्रोटेक्ट करना है तो किस तरीके से प्रोटेक्ट करना है, जो हम सिंक्रोनाइजेशन ऑब्जेक्ट यूज़ कर रहे हैं उसको किस तरीके से यूज़ करना है, जो हमारे वेरिएबल्स हैं और जो हमारा सिंक्रोनाइजेशन ऑब्जेक्ट है उनमें किस तरह की मैपिंग है, वन टू वन है या वन टू मैनी है। तो इसके लिए अंदर मेजर गाइडलाइन ये है कि आप जितने भी आपके वेरिएबल्स हैं, एक प्रोसेस है उसके अंदर कई सारी थ्रेड्स हैं और कई सारे वेरिएबल्स ऐसे हैं जिनको वो थ्रेड्स आपस में शेयर कर रही हैं। जितने भी वेरिएबल्स हैं उसको एक सिंगल ऑब्जेक्ट के अंदर, विद इन अ प्रोसेस उसके अंदर एक single object, single synchronization object की मदद से आप उसको शेयर करते हैं, मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स की मदद से शेयर नहीं करते। अगर मल्टीपल ऑब्जेक्ट्स की मदद से शेयर करेंगे तो उस चीज़ का जो मकसद है वही लूज़ हो जाता। इस तरह अगर अगर आप ऐसे करते हैं कि हर वेरिएबल के लिए अलग से एक ऑब्जेक्ट बना लेते हैं और उनको फिर जब आप कंकरेंट मैनर में रन करेंगे तो हो सकता है कि आपको सही रिज़ल्ट्स अचीव ना हो। आपको सही रिज़ल्ट्स तभी अचीव होंगे कि जितने भी वेरिएबल्स हैं जो शेयर्ड हैं उन तमाम वेरिएबल्स को प्रोटेक्ट करने के लिए एक सिंगल सिंक्रोनाइजेशन ऑब्जेक्ट जो है उसको यूज़ किया जा रहा है, जिसकी मदद से म्यूचुअल एक्सक्लूजन जो है उसको इन्फोर्स कर रहे हैं। यहाँ पे इसकी आप एक एग्जांपल दे सकते हैं। ये एग्जांपल इनकरेक्ट यूज़ किया आपने, इस तरह से सिंक्रोनाइजेशन ऑब्जेक्ट्स को यूज़ नहीं करना। इसके अंदर आप देख सकते हैं कि अगर आपका एक शेयर्ड वेरिएबल है एन, तो आपने यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के ऑब्जेक्ट्स यूज़ किए हुए हैं। यहाँ पे आपने क्रिटिकल सेक्शन क्रिटिकल सेक्शन वन है और क्रिटिकल सेक्शन टू है। ये एक थ्रेड रन हो रही है और इस थ्रेड के अंदर इस ऑब्जेक्ट को शेयर करने के लिए क्रिटिकल सेक्शन वन यूज़ हो रहा है और अगेन आगे जाके फिर इसी ऑब्जेक्ट को शेयर करने के लिए या म्यूचुअली एक्सक्लूसिव बनाने के लिए, सिंक्रोनाइज करने के लिए एक और ऑब्जेक्ट यूज़ हो रहा है सी एस टू। ये दोनों डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक सिंगल ऑब्जेक्ट की मदद से आपको तमाम वेरिएबल्स को शेयर करना चाहिए। फॉर एग्जांपल अगर नंबर ऑफ़ थ्रेड्स जो हैं कंकरेंटली रन हो रही हैं, एक और थ्रेड है जो कि कंकरेंटली रन हो रही है और यहाँ पे आपके पास एक वेरिएबल है, ये सी एस वन की मदद से सिंक्रोनाइज्ड है ठीक है, और एक और वेरिएबल है जो कि सी एस टू की मदद से सिंक्रोनाइज है। अब फ़र्ज़ करें कि यहाँ पे ये क्रिटिकल सेक्शन के अंदर मौजूद है ऑलरेडी और एन को यूज़ कर रहा है, और उसी दौरान ये भी एन को यूज़ करना चाहता है लेकिन डिफरेंट सिंक्रोनाइजेशन ऑब्जेक्ट की मदद से यूज़ करना चाह रहा है। अब ये वाला सिंक्रोनाइजेशन ऑब्जेक्ट जो है इसको ये ओन कर रहा है, इस सिंक्रोनाइजेशन को हो सकता है अभी कोई ना ओन कर रहा हो। अगर कोई ना ऑन कर रहा हो और ये थ्रेड टू सबसे पहले इसको अटेम्प्ट करती है एक्वायर करने के लिए, तो ये इस ऑब्जेक्ट को ऑन करना शुरू कर देगी और ये भी एन को चेंज करना शुरू कर देगी। रिजल्ट क्या होगा? रिजल्ट ये होगा कि थ्रेड वन भी एन के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म कर रही है और साथ ही साथ थ्रेड टू जो है वो भी एन के ऊपर ऑपरेशन परफॉर्म कर रही है। और आप देख सकते हैं फिर इस सूरत के अंदर क्योंकि n is a shared variable तो दोनों threads at a time n को मॉडिफाई नहीं कर सकती, आपके पास जो रिजल्ट है वो हो सकता है इनकरेक्ट है। तो इसलिए जितने भी सही तरीका क्या होगा कि जितने भी आपके शेयर्ड वेरिएबल्स हैं उन शेयर्ड वेरिएबल्स को मॉडिफाई करने के लिए एक ही एक ही सिंक्रोनाइजेशन ऑब्जेक्ट यूज़। अगर आप इधर से एंटर होते हैं क्रिटिकल सेक्शन वन को यूज़ करते हुए तो आपने लीव क्रिटिकल सेक्शन वन करना है, इसके अलावा और कोई दूसरा सिंक्रोनाइजेशन ऑब्जेक्ट नहीं इस्तेमाल करना।